नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच खेले जा रहे बॉर्डर गावस्कर टेस्ट सीरीज का तीसरा टेस्ट मैच इंदौर के होलकर क्रिकेट स्टेडियम में 1 मार्च को खेला जाएगा। भारत ने पहले और दूसरे टेस्ट में ऑस्ट्रेलिया को बहुत बुरी तरह से पटकनी दी थी। अब ऑस्ट्रेलियाई टीम भी उसी हार का बदला लेने के लिए मैदान पर उतरेगी। वहीं दूसरी तरफ जोश से भरी भारत की टीम कुछ बदलाव के साथ मैदान पर उतरेगी। पहले और दूसरे टेस्ट मैच के हीरो रहे रविंद्र जडेजा ने ऑस्ट्रेलियाई बल्लेबाजों की एक चलने नहीं दी। आप भी जडेजा को पसंद करते हो तो वीडियो को लाइक करो और कमेंट करके जडेजा की गेंदबाजी आपको कैसी लगी ये ज़रूर बताना। दूसरे टेस्ट मैच में रोहित शर्मा और उनके साथी केएल राहुल का बल्ला कोई खास कमाल नहीं दिखा पाया। केएल राहुल दोनों मैच में फेल रहे। अब इसलिए भारतीय टीम दूसरे खिलाड़ी को उनकी जगह मौका देगी। उनके रिप्लेस में भारत के पास ऑप्शंस है ईशान किशन और शुभमन गिल। लेकिन ईशान किशन को टेस्ट मैच का कोई अनुभव नहीं है, तो जाहिर सी बात है रोहित शर्मा शुभमन गिल के साथ ही जाना पसंद करेंगे। और सभी को पता है गिल इस वक्त किस फॉर्म में चल रहे हैं, उनकी जगह तो टीम में बनती है। जब वो पहले और दूसरे टेस्ट मैच में नहीं तो हर कोई चकित हुआ था कि इस बल्लेबाज को कैसे बाहर बिठाया। हाल ही में गिल ने दोहरा शतक लगाया है और उनका टेस्ट रिकॉर्ड भी अच्छा है। नंबर 3 की बात करें तो पुजारा भी दूसरे टेस्ट मैच में कुछ खास नहीं कर पाए। दूसरा टेस्ट मैच पुजारा का 1.25 टेस्ट मैच था, लेकिन वो इस शानदार में फायदा नहीं उठा पाए। लेकिन उनकी जगह टेस्ट मैच से कोई नहीं ले सकता। अब नंबर 4 की बात करते हैं। नंबर 4 पर आते हैं विराट कोहली। उन्होंने दूसरे टेस्ट मैच में अच्छे बल्लेबाजी की तो वो 4 नंबर पर खेलते हुए नजर आएंगे। नंबर 5 की बात करें उस पोजीशन पर श्रेयस अय्यर है। अय्यर ने सेकंड मैच में कुछ खास नहीं किया, लेकिन अय्यर एक शानदार खिलाड़ी है और वो 5 नंबर पर खेलते नजर आएंगे। नंबर 6 पर आते हैं केएस भरत। ये बहुत ही प्रतिभाशाली खिलाड़ी है और अच्छे विकेट कीपर भी है। ये हमने पहले और दूसरे टेस्ट मैच में देखा है। उनकी जगह भी टीम में के लिए फिक्स मानी जा रही है। नंबर 7 पर आते हैं दुनिया के बेस्ट ऑलराउंडर में से एक रविंद्र जडेजा। पहले और दूसरे टेस्ट मैच में क्या शानदार गेंदबाजी की थी। पहले टेस्ट मैच में 8 विकेट और दूसरे टेस्ट मैच में 10 विकेट लिए थे और शानदार उपयोगी पारी भी खेली थी। वर्ल्ड कप से पहले इंजर हुए थे, उसके बाद पहले और में जडेजा ने शानदार प्रदर्शन किया और अच्छा कमबैक करते हुए मैन ऑफ the match बने। नंबर 8 पर आते हैं आर अश्विन, जिनका नाम सुनते ही ऑस्ट्रेलिया के बल्लेबाजों के होश उड़ जाते हैं। पहले और दूसरे टेस्ट मैच में अश्विन ने पहले टेस्ट में 7 और दूसरे टेस्ट में 6 विकेट लिए थे। नंबर 9 पर आते हैं अक्षर पटेल। ये भी पिछले कुछ महीनों से बहुत शानदार फॉर्म में चल रहे हैं। बल्ले और गेंद से अच्छा प्रदर्शन कर रहे हैं। पहले और दूसरे टेस्ट मैच में शानदार अर्धशतक लगाया था।
और दूसरे टेस्ट मैच में जब भारत की पारी लड़खड़ाई थी तब उन्होंने सबसे ज़्यादा 74 रन की पारी खेली थी और टीम को अच्छे स्कोर तक पहुंचाया था। नंबर 10 और नंबर 11 पर आते हैं मोहम्मद शमी और मोहम्मद सिराज। ये दो फास्ट बॉलर टीम को शानदार शुरुआत दिलाने में मदद करते हैं। इस तरह से तीसरे टेस्ट मैच के लिए भारत की टीम रहेगी। लेकिन आपको क्या लगता है कौन से खिलाड़ी को बाहर निकालना चाहिए और कौन से खिलाड़ी को खिलाना चाहिए? आप कमेंट में ज़रूर बताइए। ऐसे ही क्रिकेट से जुड़ी जानकारी और ख़बरें जानने के लिए वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना मत भूलिए ताकि आपसे कोई वीडियो मिस ना हो। धन्यवाद।